नमस्कार दोस्तों, Electical Technician Special में आपका स्वागत है दोस्तों आज का वीडियो हमारा Solar Cell का वाइरिंग खरा से हमारे घर में करेंगे उसके बारे में है दोस्तों यहाँ पे आप एक Solar Cell देखरे हैं यहाँ पे जो हमने Solar Cell का इस्तेमाल किये थे यदि ये 12 बोल्ट का है तो यहाँ पे जो हम बैटरी का इस्तमाल करेंगे वो भी हमारा 12 बोल्ट का बैटरी होगा ठीक है दोस्तो यहाँ पे जो हमारा बैटरी होगा उसका रेटिंग यानि की बोल्टेज हमारा solar cell के बराबर होना चाहिए दोस्तों यह जो हमारा solar cell है इसको यहां पे हम डारेक कनेक्शन नहीं करते हैं, यहां पे हमें एक solar charge controller का इस्तवाल करना परेगा, यह हमारा solar charge controller होता है, अब यह जो हमारा solar charge controller है, इसके द्वारा हम battery को चार्ज करेंगे, ठीके? अब ये जो हमारा solar charge controller है इसको input power supply देने के लिए हम इस solar cell का इस्तमाल करेंगे तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा solar cell है इसका जो positive terminal होती है वहाँ से एक wire को connect करके लाएंगे और जो हमारा solar charge controller होती है उसका जो पहला terminal होता है यानि कि ये वाली terminal इस terminal पे हम wire को connect कर देते हैं ये जो हमारा पहला terminal होती है इस terminal पे हम solar cell का जो positive wire होती है उसको connect करते हैं ठीके दोस्तों अब ये जो हमारा solar cell है इसका जो negative wire है उसको हम ले जाके इस दूसरे वाले terminal पे connect कर देंगे यह हमारा negative terminal हो जाएगा अब यहाँ पर हमने इसका connection कर दिया तो यहाँ पर जो हमारा solar charge controller था इसको input power supply मिली गया solar cell के दवारा तीके दोस्तों अब यदि मुझे यहाँ पर battery के इस्तमाल नहीं करना है यानि कि मुझे यदि इस solar cell के दवारा directly किसी bulb को या भी कोई electrical equipment है जो DC से चलती है यहाँ पर एक्जामपल के लिए मैंने आपको DC बल्ब दिखाया हूं ठीके अब यदि मुझे इस DC बल्ब को direct connect करना है इसके दवारा यहाँ पर battery का इस्तमाल backup के लिए के दा रहा है तो यहाँ पर मैं backup का इस्तमाल नहीं करना चाहा रहा हूं तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर जो हमारा solar charge controller था इसका जो दो last terminal है यानि कि ये वाली terminal ये वाली positive terminal होती है और ये negative terminal होती है ये output power supply होती है DC के लिए ठीके दोस्तों तो मैं क्या करूंगा यहाँ से एक बार को connect करूंगा और इसको ले जाके हमारा जो bulb है उसको positive supply दे दूँगा इसी प्रकास से ये जो दूसरा terminal है यहाँ से एक बार को connect कर के लेके जाऊंगा और इसको क्या करूंगा bulb को negative supply दे दूँगा ठीके दोस्तों अब यदि मैं इस प्रकार से connection करता हूं तो यहाँ पे जो हमारा solar cell का output voltage मिलता है वो सीधे ही इस bulb को मिल जाएगा जिससे जितने ताइम हमारा solar cell voltage को produce करेगा उटने टाइम हमारा bulb glow करेगा लेकिन यदि रात होती है तो यह रात में हमारा जो bulb है वो off जाएगे क्योंकि रात में हमारा solar cell होती है वो काम नहीं करता है दोस्तों आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि यहाँ पे हम solar charge controller का इस्तमाल क्यों कर रहे हैं दोस्तों यानि कि sunlight है वो normal condition में तो यह जो हमारा solar cell हो 12 बोल्ट प्रडीज करेगा लेकिन यदि हमारा जो धूप है वो करक्ती धूप है तो उस condition में यह जो solar cell हो जादा बोल्ट प्रडीज करेगा आपको यहाँ पे मैं बता दूँ कि यह जो हमारा solar cell है यह बीस बोल्ट तक बोल्टे जो solar charge controller है वो voltage को नियंतरित करेगा यानि कि output voltage जो देगा वो constant voltage देगा ठीके दोस्तों अब देखिए अब यहाँ पर मैंने आपको बता रिया कि किस पकास से यदि हमें बीना बैटरी का इस्तमाल किए DC appliance को connect करना है तो कैसे करेंगे ठीके अब यदि मुझे यहाँ पर बैटर करने करके इसको ले जाके हमारा जो बैटरी है उसके positive टर्मिनल पर connect कर देंगे जिससे क्या होगा जो हमारा positive supply है वो हमारे बैटरी में पहुच जाएगी ठीके अब यह जो हमारा फोर्ट नंबर का टर्मिनल है यह हमारा negative supply होती है ठीके तो यहाँ से मैं एक वार को करने करक तो यहाँ पे हमने connection कर दिये ठीके दोस्तों तो यहाँ पे हमारा जो solar charge controller था उसमें जितने भी connection करने तो वो complete हो गया अब दोस्तों यह आप इस अपका से connection करते हैं तो आपका जो solar cell है वो यह धूप में है यानि कि voltage को produce कर रहा है तो क्या होगा यहाँ पे जो हमारा solar charge controller है वो इस battery को भी charge करेगा और कुछ हिस्सा इस bulb को देगा जिससे कि यह जो bulb है वो glow करेगा अब यदि यह जो bulb है वो उसका load ज्यादा है इस solar cell से तो उस condition में क्या होगा हमारा battery charge नहीं हो जितने भी power supply produce होगा वो सीधे इस output में चली जाएगी ठीके अब यदि हमारा जो output load यान जो हम connect किये हैं यहाँ पे वो जदी कम है तो उस condition में हमारा battery charge होती है ठीक दोस्तों यहाँ पे आप load connect करने से पहले आपको यह मालन होना चाहिए कि आपका जो solar cell है वो कितने watt का है और उस watt के reserve से हम यहाँ पे load को भी connect करते हैं ठीके दोस्तों अब दोस्तों देखिए हमार हमारे घर में DC appliance बहुत ही कम इस्तेमाल करते हैं हमारे घर में सबसे आदा तो AC appliance होती है यानि की AC load होता है ठीके दोस्तों तो यहाँ पे मैंने एक जामपर के लिए एक पंखा और दो LED बल्ब ले लिया हूँ ठीके दोस्तों देखिए यह जो हमारा पंखा और दो LED बल्ब है इसको चालू और बन करने के लिए यहाँ पे मैं एक switchboard का इस्तमाल करूँगा तो यह हमारा switchboard हो जाएगा ठीके दोस्तों इसी switchboard के दोरा हम इनको control करेंगे अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा पंखा है और जो LED बल्ब है यह AC supply से चलने वाली है ठीके दोस्तों और यहा हमारा inverter हो जाएगा इसके दोरा हम DC supply को AC में convert करेंगे तो यह जो हमारा inverter है वो simple inverter है ठीके यहाँ पे आपको solar inverter भी मिल जाएगा यादि आप solar inverter का इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको यह solar charge controller का इस्तमाल करने की जोत नहीं पड़ता है ठीक दोस्तों यहाँ पर मैंने normal inverter का इस्तम यह आपको solar charge controller का इस्तमाल करना पड़ेगा दोस्तों यह जो हमारा inverter है इसमें आपको तीन केबल दिख रहे होगे एक तो यह red वारा केबल दूसरा यह black वाली और यह input power supply के लिए केबल होता है ठीके तो खुल मिलाके inverter में तीन केबल है अब यह जो हमारा inverter का red केबल है इस के हमने इसको connect कर दिया अब यह जो black cable है इसको हम बैटरी के negative terminal के साथ connect कर देंगे ठीके जिससे क्या होगा हमारा inverter है उसको input power supply बैटरी के द्वारा मिल जाएगा अब हमारा inverter था उसको हमने input power supply दे दिया बैटरी के द्वारा दोस्तों यह जो हमारा inverter है वो output power supply इस socket में देता है अब यदि मुझे इस load को इस inverter के साथ connect करना है तो यहाँ से हमें power supply लेना पड़ेगा तो यहाँ से power supply लेने के लिए मैं एक plug top का इस्तमाल करूँगा ठीक दोस्तों यह हमारा plug top हो जाएगा अब इस plug top के द्वारा ही हम इस appliance को connect करेंगे दोस्तों यह जो हमारा fan और bulb है इनक से एक wire को connect करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो switchboard है उसके किसी भी एक switch के साथ connect कर देंगे ठीके दोस्तों जिससे क्या हुआ यह जो हमारा switchboard है इसमें face supply आ जाएगी inverter के द्वारा ठीके दोस्तों अब दोस्तों एक चीज़ हमें से याद रखिएगा यहाँ पे आपका ज इस switchboard में यह जो हमारा switch है इसको input power supply मिल गया अब यह जो switch है इस switch के इस्तमाल मैं इस fan के लिए करूँगा यानि कि इस fan को यहादी मुझे चालू करना है तो इस switch को प्रेस करके चालू करूँगा लेकिन यह जो हमारा fan है इसके speed को भी मुझे control करना है तो उसके लिए मैंने जो regulator है उसको input power supply दे दूँगा दोस्तों ये जो हमारा regulator है इसके output terminal से एक वार को connect करूंगा और इसको लिजाके हमारा जो fan है उसको input power supply दे दूगा याने कि phase supply दे दूगा दोस्तों ये जो हमारा fan होता है उसके बीच में एक capacitor को भी connect करते हैं दोस्तों यदि आप चांदना चाहते हैं कि इस पकाल से हम fan का wiring करते हैं तो उसके लिए मैंने एक video बना था उस video में बहुत अच्छे तरीके से explain किya था कि किस पकाल से हम fan का wiring करते हैं दोस्तों यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उसका link मैंने description में दे दिया हूँ आप वहाँ पे click करके उसको देख सकते हैं ठीके दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं अब दोस्तों देखिए ये जो मेरा socket है इसको control करने के लिए मैं इस switch का इस्तमाल करूँगा ठीके तो इस switch को input power supply देने के लिए मैं क्या करूँगा यहां से एक wire को loop करके इस switch को input power supply दे दूँगा अब यह जो हमारा switch है इसके output terminal से एक wire को connect करूँगा और इसको देखिए हमारा socket है उसके दाहिने वाले pin के साथ connect कर दूँगा ठीके दोस्तों तो यहां पर हमारा socket है उसको face supply मिल गया अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा bulb है यह वाली इस bulb को control करने के लिए मैं इस switch का इस्तमाल करूँगा तो इस switch के तरह हम कैसे इस bulb को control करेंगे देख लिए यह जो switch है इसको input power supply देने के लिए यहां से एक वायर को connect करूँगा और यह जो switch है इसके incoming terminal पे connect कर दूँगा अब यह जो हमारा switch है इसके outgoing terminal से एक वायर को connect करूँगा और इसको लियाके हमारा जो bulb है उसको face supply देदूगा ठीके दोस्तों अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा दूसरा bulb है इसको control करने के लिए इस switch का इस्तमाल करूँगा तो इसको भी same connection करूँगा यहां से एक वायर को connect करके इस switch को input power supply देदूगा और इसके outgoing terminal से एक वायर को connect करके इस bulb को हम face supply देदेगे तो यहां पे हमारा जो face supply का connection था वो complete होगे ठीके दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो पे आपका प्यार और support दिखा दीजीगा दोस्तों प्यार के लिए इस वीडियो पे like कर दीजीगा और support के लिए एक प्यारा सा comment कर दीजीगा दोस्तों आपके like और comment मुझे inspire करते हैं कि आपके लिए और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाओ तो please love और support दिखाने के लिए ना भूलिएगा ठीके दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं अब हमें क्या करना है neutral supply का connection करना है neutral supply का connection करने के लिए यह जो हमारा plug top है इसका जो left hand side वाली pin है यह वाली ठीके इस pin के साथ हम क्या करेंगे एक wire को connect करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो socket है इस socket के बाएं वाले pin में connect कर देंगे यह जो left hand वाली pin है वो हमारा neutral supply के लिए हो जाएगी तो उसके लिए यहां से एक wire को loop करूँगा और इन दोनों bulb को neutral supply दे दूँगा अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा socket है इस socket में एक और pin दिख रहा हुआ यह मोटा वाला pin इस मोटे pin में हमें earth connect करना होता है दोस्तों यदि आप earth ring के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाए है उस वीडियो का link में description में दे दूँगा आप वहाँ पे click करके देख सकते हैं यानि की जनकारी ले सकते हैं ठीक दोस्तों चलिए आगे बरते हैं अब दोस्तों देखिए यह जो हमने यहाँ पे inverter का इस्तमाल किये थे इस inverter में एक और additional benefit है क्या additional benefit है दोस्तों देख लिए यह जो inverter है इस inverter को हम AC power supply के द्वारा भी चार्ज कर सकते हैं यानि कि AC power supply देने पे यहाँ पे output power supply मिलेगा इस battery को चार्ज करने के लिए ठीक है तो कै केवल धूप में काम करता है यानि कि इस solar cell पे यह रोशनी पड़ती है तो यह क्या करेगा voltage को produce करेगा जिससे हमारा बैटरी है जो है वो चार्ज होगा अब यह हमारा जो season है वो बरसाद का या फिर ठंड का मोसम है तो उस बरसाद के मोसम में या फिर ठंड के मोसम में क्या होता है धूप बहुत कम निकलता है जिससे कारण से हमारा जो बैटरी है वो अच्छे से चार्ज नहीं हो पाता उस condition में हमें इस बैटरी को चार्ज करने के लिए AC power supply की जोड़ पड़ेगा ठीक है तो यहां पर मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे चार्ज करूए ठीक है द बैद देला सक्रण सब्सक्राइन होगा, वो में प्रफ्राइगा या जो बिजली के खंबे से ऊघ्क अधी के सब्सक्राइग करेंगे फैस सब्सक्राइग करिया यह हम एक मैंश पी टर्मिल उसunu फाला में से राजल सप्टा एक ब्रकर पर चैसरो में सोकेट को केंट्रोल करएं तो इसके लिए क्या करूंगा यहां से आंपूर Давай से एक युर Ext violet कनेक्श कर दे दूँगा दोस्तो यहां से ने उल्टा कर दी के स्ट सब草र्ड को मैंने यहां उल्टा कर दिया और नुल्ता कर दिया हैं और यहां तो दोस्तों देखिए, यह जो हमारा socket है, इस socket का जो मोटा वाले pin होता है, मोटे वाले pin पे हमें earth को connect करना होता है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहां से एक wire को connect करूँगा, और इसको लिया करूँगा, जिससे क्या होगा, इस मोटे वाले pin को earth मिल जाएगा, ठीक है के द्वारा मैं इसको input power supply दूँगा अब दोस्तों देखिए यह जो केबल है यानि की charging वाली जो केबल है उस केबल को मैं क्या करता हूँ एक वायर को connect करके लाऊंगा और इस plug top के सार connection कर दूँगा दोस्तों यहां पे यहां से लेके direct power supply charging के लिए इस बैटरी को देगा जिससे क्या होगा यहां पे हमारा इसको चार्ज करेगा बैटरी को और यहां से भी charging voltage मिलेगा जिससे यह जो बैटरी है वो हमारा खराब हो सकता है ठीक है हम इस plug top का इस्तमार उसी time करेंगे जब हमारा जो solar cell वो वर्क ना कर करना है ठीक दोस्तों तो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो पर लाइक शेर और कमेंट कर दीजेगा और यदि आभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक् आवान